नमस्कार NIOS के DLA कारेक्रम में आप सभी प्रशिक्षों का शिक्षार्थियों का हार्दी कविनंदन स्वागत है मैं ग्यानदयो मनित्र पाथी प्राचारे मैत्रे College of Education and Management हाजीपूर वैशाली बिहार इस चर्चा में आपके साथ साहित्य के माध्यम से विविन कौशलों का विकास पर बाच्चीत करने के लिए हाजीर हूँ साहित्य के माध्यम से विविन कौशलों का विकास जो हमारे पाथिक्रम 503 का ब्लॉक 3 और इकाई 1 है इस पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ विश्यशग्य के रूप में उपस्तित हैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के हिंदीयों आधुनिक भारतिय भाषा विभाग में प्रोफेसर के पदपर कारेरत भाषा विद प्रोफेसर निरंजन सहाई जी आप सब की ओर से निरंजन सहाई जी का स्वागत है अभी नंदन है निरंजन जी आज हम अपने प्रशिक्षूं के साथ साहित्य के माध्यम से विभिन कौशलों के विकास विशय पर बादचीत करेंगे आपके साथ अब तक हमने भाषा के विभिन कौसलों के विकास की बात की है जिसे सुनना बोलना पढ़ना और लिखना है इसको विस्तार से समझने की पिछली चर्चाओं में कोशिस की गई है भाषा और साहित जो किसी भी भाषा शिक्षन के दो विविध रूप है एक तरह से हलागी दोनों में अनोने असरा संबंध है लेकिन इन चार कौसलों के हलावा भी कुछ और भी कौशल है जो भाषा और साहित को जानने समझने के लिए आवश्यक है आज की चर्चा हम इस पर केंदरीत करेंगे लेकिन इसके पहले पहला सवाल आपसे यह है कि क्या साहित केवल शब्द और अर्थ का चमतकार भर है निरेजन जी ग्यानदेव जी बहुत ही भेतरीन सवाल आपने पूछा है आम तور पर जो पढ़ने पढ़ाने की दुनिया है जो साहित इस पढ़ने पढ़ने वाले लोग है उन में एक बहुत बड़ा तपका है जो यह मानता है कि साहित इस शब्द और अर्थ का चमतकार भर है लेकिन नहीं साहित इस से इतर भी बहुत कुछ है जिस पर बादचीत होनी चाहिए बार बादचीत होनी चाहिए बादचीत चलती रहनी चाहिए इस से इस बात में भी सहायता मिलती है कि जो कोई साहितिकार है या साहितिकी दुनिया से जुड़ा है क्या उसकी कोई सामाजिक सांस्कृतिक का इतिहासिक और राजनेतिक का होती ह यदि हम केवल ऐसा समझें कि साहित शब्द और अर्थ का चमतकार भर है तो उससे बहुत सारी दिक्कतें पैदा हो सकती है छटी शताब्दी के सुप्रसिध कावशास्त्री भामय ने एक बहुती बहुती बेहतरीन किताब लिगी थी कावया लंकार इसमें उन्होंने बताया शब्दार्थो सहितो कावय अर्थाथ शब्द और अर्थ का सहित भाव कावय है पुराने जमाने में कावय सहित का समनार्थी शब्द था यहां श्रब्द और अर्थ में इस परदाभाव से जिस सौंदरिक स्रिजन के बात की गई है उसी से साहित की परिधी का निर्मान होता है अब आते हैं उस सवाल पर जहां से आपने सुरवात की थी कि सवाल है कि क्या साहित किवल श्रब्द और अर्थ का चमतकार भर है जहिर से बात है समय के साथ साथ साहित श्रब्द का भी अर्थ विस्तार हुआ उन सब का ध्यन एक लंबा प्रसंग हो जाएगा फिलहाल प्रेमचंद इस तंदर में हमारा ध्यान आकरशित करते हुए जो कहा था उस पर एक नजर डाल लेना मुनासिब होगा उन्होंने एक बहुत महत्पूर्ण निबन लिखा था साहित का उद्देश से उसमें उन्होंने कहा मेरा अभी प्राय यह नहीं है कि जो कुछ लिख दिया जाए वह सब का सब साहिते है साहित उसी रचना को कहेंगे जिसमें कोई सचाई प्रकट की गई हो जिसकी भाष़ा प्रोड परिमारजित और सुन्दर हो और जिसमें दिल और दिमाग पर असर डालने का गुण हो और साहित में यह गुण पूर्ण रूप में उसी अवस्था में उत्पन होता है जब उसमें जीवन की सचाईयां और अनभूतियां विक्त की गई हो प्रेम चन्द आगे कहते हैं तिलस्माती कहानिया भूत प्रेत की कथाओं और प्रेम वियोग के आख्यानों से किसी जमाने में हमभले ही प्रभावित हुए हूं पर अब उनसे हमारे लिए बहुत कम दिलचस्पी है इसमे संदे नहीं कि मानो प्रिकृति का मर्मगी सहितिकार राजकुमारों की प्रेम गाथाओं और तिलस्माती कहानियों में भी जीवन की सचाईयां वर्णन कर सकता है और सौंदरी की सृष्टी कर सकता है परन्तु इससे भी सत्य की ही पुष्टी होती है कि साहित में प्रभाव उत्पन करने के लिए यह आवश्यक है कि वह जीवन की सचाईयों का दरपंड हो फिर आप उसे जिस चौक्टे में चाहें लगा सकते हैं चीडे की कहानी और गुलो बाबुल की दास्तान भी उसके लिए उप्युक्त हो सकती है साहित की बहुत सी परिभाशाएं की गई है पर मेरे विचार से उसकी सर्वत्तम परिभाशा जीवन की आलोचना है प्रेमचंद कह रहे हैं कि साहित जीवन की आलोचना है चाहे वह निवन्द के रूप में हो चाहे कहानियों के या कावे के उसे हमारे जीवन की आलोचना और व्याख्या करनी चाहिए फ्रेमचंद आगे बताते हैं हमारी साहिति कुरूची बड़ी तेजी से बदल रही है अब साहिति केवल मन बहलाव की चीज़ नहीं है मन रंजन के सिवा उसका और कुछ हो देश से है अब वह केवल नायक नायका के सेयोग व्योग की कहानी नहीं सुनाता जीवन की समस्याओं पर भी विचार करता है और उन्हें हल करता है अब वह इसफूर्थ या प्रेरणा के लिए अद्भूत आश्चेरे जनक घटनाएं नहीं ढूंडता है और ना अनुप्रास का अन्वेशन करता है किन्तु उसे उन प्रश्णों में दिल्चस्पी है जिनमें समाज या व्यक्ति जिनसे प्रभावित होते है उसकी उत्कृष्टा की वर्तमान का सवटी अनुभूती की वत्तीवरता है जिसे वो अपने भावों और विचारों में गति पैदा करता है आप ध्यान दीजे कि प्रेमचंद बता रहे हैं कि किस तरह से आप मैंने अपनी चर्चा में पहले भामः का उलेकिया और आपसे चर्चा के करम में यह बात उभर कर सामने आई कि भामः मानते हैं कि शब्द और अर्थ में होड़ा होड़ी होती है इस मना भा होता है साहित आता है और इसे एक गुंजायश बनती है कि हम शब्द और अर्थ के सौंधरे को साहित मानने की एक दिशा ते करते हैं जरूर है शब्द और अर्थ का सौंधरे उसमें लेकिन प्रेमचन उससे आगे की बात करते हैं वे कहते हैं कि साहित जीवन की आलोशना है वे किसी हर लिखिये हुए शब्द को साहिते मानने से इंकार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पुराने जमाने में हमारे जो सौंदरिबोत थे उसमें हो सकता है कि किसी चिड़े की कहानी, किसी बुलबुल की कहानी, किसी राजकुमार की कहानी पर मुगध हो लेकिन अब तो उसका स्वर बदला है और वह हमारे आसपास से ही जुड़ा है यानि आपकी चर्चा से यह ज्यात होता है निरंजन जी कि साहित्य संबंधी और धारनाओं में भी बदलाव आते रहे हैं यह साहभी आपने दो उधारनों के द्वारा स्पस्ट किया कि भामा के समय और प्रेमचंजी समय की चर्चा कर रहे हैं इन दोनों ही कालखंडों में एक तरह से साहिती की जो उधारना है उसमें परिवर्तन आया है आपकी चर्चा सही है यह बात बहुत ही साफ साफ समझने को मिली असल में मानों के विकास की जो प्रिक्रिया है उसमें उसकी अवधारनाओं और सोच में भी बदलाओं आता रहता है यह स्वभाविक बात है तो प्रेमचंद ये बात कह रहे हैं 1936 में और भामः अपनी बात कह रहे थे छटी सताब्दी तो एक शताब्दियों का फर्क उसमें मानों सभिता ने बहुत सारे विकास के दुख के सपनों के संकल्पों के संगर्शों के मंजर देखे हैं अच्छा निरेजन जी क्या जो कौशल हैं चार हमारे जिस पर हम लोग चर्चा करते रहे हैं सुबोपली के अलावा साहित के अन्य कौशल भी हैं क्या जिन्हें आप हमारे प्रसिक्षों तक पहुंचाना चाहेंगे इस पर तो थोड़ी ठैर कर बाचित हो हमारी बाचित का एक सिरा अभी प्रेमचन ने साहिति के जिन उद्देश्चियों की तरफ हमारा ध्यान आकरिष्ट किया है उसमें साहिति के माध्यम से अर्चित होने वाले विभिन कौशलों की और भी संकेत है जिसके आप चर्चा क रहे थे जिने हम भाषाई कोसल कहते हैं यानि सुनना बोलना पढ़ना और लिखना दूसरा वह जिनका संबंध हमारी अन्य वृत्तियों से जुड़ा है इन्हें हम फिलहाल मनो सामाजिक संदर्ब कहेंगे यानि सुनना बोलना पढ़ना लिखना के अलावा जो बाते हम लो की कोशिस करें हम लोग तो उसे मनो सामाजिक संदर्ब कह सकते हैं सुनना बोलना पढ़ना कोशल के अलावा कुछ मनो सामाजिक संदर्ब भी होंगे जो साहितिकी दुनिया से गुजरते हुए हम अरजित करते होंगे तो उस पर हम लोग बात चित करें इसे और बहतर और इस स्वायत्ता और स्वतंत्रता परिकल्पना बनाने और अपरिचित शब्दों के अर्थ का अनुमान लगाने जैसे कौशलों का विकास करने। बिल्कुल ठीक बाद। उसमें स्वायत्ता एक महत्मून तत्व हो जाती है, स्वायत्ता यानि वो अपनी अस्मिता की पहचान कर ले, स्वतंत्रता यानि वो उन बंधनों की भी पहचान कर ले जो उसकी स्वायत्ता में बाधक है। और हर विक्ति अपने अनुरूप सपने देखता है तो वो अवधार ना बना ले परिकल्प ना बनाए और अनुमान लगाए जीवन सारा अनुमानों से ही चलता है तो इस तरह के कौशल भी साहित की दुनिया से गुजरते हुए हासिल होते हैं जिन्हें मनों सामाजिक संदर क करा सकते हैं यह साहित के बहुवित प्रयोगों से विचार प्रक्रिया को नियंद्रित करना सीखता है विद्यारती जैसे तथर समाज में सकारात्मक रूप से योगदान करने की अपने शक्ति और संभावना को महसूस करता है इस सिलसले में बहुत सारे वित्वानों ने बात कही है उस पर एक नजार हम लोग डाल लें सी स्कॉट एक विद्वान हुए उन्होंने लिखा साहिति राष्ट की सौंदर ये परक नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों तथा सामाजिक विवस्था के नियमों यानि संस्कृति का आईना है देखिए एक एक शब्द क्या कह रहे हैं कि राष्ट की सौंदर ये परक नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों हर राष्ट का एक सौंदर ये परक नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों भी होता है और समाजिक विवस्था के नियम होते हैं वे संस्कृति से जुड़े होते हैं और जिनका साहित में प्रकटिकरन होता है जब हम साहित के द्वारा भाषा सीखने की बात करते हैं तब यह ध्यान भी रखना होगा इस प्रक्रिया में सांस्कृतिक संदर्ब के अंतरगत वेक्तिक विकास के मौके मिलने चाहिए इसलिए विद्यार्थियों को समाज के सांस्कृतिक जीवन से परिचे कराया जाना चाहिए और उन्हें भागीदारी के अफसर मिलने चाहिए यानि जो बच्चे या बच्ची साहिति की दुनिया से जुड़े हुए हैं उन्हें उन सभी संदर्भों से भागेदारी में अवसर प्राप्त होने चाहिए इसी संदर्भ में एक वश्यमि विचारक विड्डोसन हुए हैं उनके मताबिक साहितिका इस्तेमाल किवल भाशा, वेवार या सांस्कृतिक विशवस्त को समझने के लिए नहीं होना चाहिए बलकि समवाद निर्माण के लिए भी होना चाहिए यह कहा जा सकता है कि साहितिक सामगरी के विसलेशन द्वारा वास्तिविक जीवन की घटनाओं और अन्भों से जुड़ी सामाने सूचनाओं को प्राप्त करना और समझना संभव है इससे वैक्तिक और सामाजिक विकास को महसूस करने में हमें मदद मिलती है साथ ही अपने समवेगात्मक लक्षणों के अनुसार यह सांस्कृतिक और शैक्षिक द्रिश्टी से पाठकों को उन्नति का अवसर प्रदान करती है इससे मात्र भाषण के व्यबधान दूर होते हैं विद्यार्थियों में विसलेशन करने समिक्षा करने का कोशल विक्सित होता है कुछ और संदर्भों की भी चर्चा जरूरी है इस बात पर चर्चा होनी चाहिए कि साहिते और भार्षा सिक्षन से हासिल होने वाले वे कौन से आयाम हैं जिनकी तरफ सिक्षन सास्त्र इंगित करते हैं जी जी लेकिन झें समय समय पर परिवर्तन भी आये हैं निरंजय जी जो परंपरpektशाक सास्त्र में जो उद्दिषय के जो हैं और आज जिस तरह के उद्दिषयों के चर्चा आप कर रहा है हैं मनो सामाजिक पर संदर्भों में तो मुझे लगता है कि शिक्षन सास्त्र में भी बदलाव जो आए हैं उसका रेखांकन भी अभी हमारे लिए महतपुर्ण होगा कि हम अभी जानने और समझने की इसके साथ-साथ कोशिस करें इन बदलाओं को सिक्षन सास्तर के नजरिये से देखते चले जब हम साहित के बात कर रहे हैं कोशल उससे जो अरजित होते हैं सुनना बोलना पढ़ना लिखना के अलावा जिसकी हम लोगों ने चर्चा के मनो सामाजिक और भी बहुत सारी बाते हैं और यह खुबसूरत बात है कि सिक्षन सास्तर के शबदावली में इसे समय समय पर रिखांगित किया गया तो उन बातों का निचोड़ यदि हम निकालें तो जो बातें हमें हासिल होती हैं वो है परंपरागत सिक्षा सास्तर में इन उदेसियों को ग्यानात्मक अभिवत्यात्मक स्रिजनात्मक आलवचनात्मक आदी रूपों में वर्गे करित किया गया है इन कौशलों के जानकारे शिक्षक शिक्षिका को होना ज़रूरी है क्योंकि एक सिक्षन सास्त्रिये दुनिया में साहिती की मौझूदगी के अलग संदर्भ है और साहिती की कक्षा में साहिती की मौझूदगी के अलग संदर्भ है इसलिए जब भाषा और कौशलों के सिक्षन को ध्यान में रखते हुए साहिती सिक्षन हम करते हैं तो उनमें जो ये बाते हैं उसको समझने की जरूरत है इन कोशलों की जानकारी शिक्षक शिक्षिका को होना जरूरी है ताकि वह साहिति या भाषा की कक्षा को प्रभावी बना सके आईए इन्हें विस्तार से समझने का प्रयास करें पहला है ग्यानात्मकोशल तो ग्यानात्मकोशलों में भाषा की परंपरा, प्रकिर्थी तथा उसके विविध घटकों की जानकारी और भाषा विज्ञान के ग्यान को शामिल किया जा सकता है साहिति की विशयवस्तु के लिए जितना जरूरी है उतना ही जरूरी है उससे संबंधित अन्यविशयों का ग्यान प्रया साहित की कक्षा में ऐसा होता है कि अन्यविशयों के प्रती हमारी संजीदगी नहीं रहती है तो यह जो ग्यानात्मकोशल है वह इस बात की मांग करता है कि एक जो साहिति का ध्यापक है भाशा और साहित पढ़ाने वाला ध्यापक है उसको साहित के अलावा अन्ही विष्यों में क्या हो रहा है उसकी जानकारी होनी चाहिए जिसे वस साहित के साथ एक समबाद स्थापित कर सके इतिहास, भुगोल, गनित, विग्ञान, आदि विष्यों के साथ विशे से सम्मंदित दमीन तत्यों और प्रुर्विर्टियों का ग्यान होना इसलिए आवश्यक हो जाता है ताकि हम समय के साथ कदम ताल मिला सके लेकिन विभिन भाशाओं के साहित में आमतोर पर ये सभी तत्व देखने को तो मिलते ही है साहित में इतिहास भी है भुगोल भी है गनित भी है शमसेर बादुर सिंग जैसे लोग उसका भी बहुत सठी कुपयोग करते हैं अपनी कविदाओं में भी तो साहित में इन विश्यों का किसी ना किसी रूप में समाविस तो हैं ही इसलिए इनका ग्यान या इनकी जानकारी भी साथ साथ होना आपका कहना है कि अवश्यक है एकांगी कक्षाएं नहों साहित की ग्यानात्मक कौशल के अंतरगत अध्यापक अध्यापका से यह उम्मीद की जाती है कि वह साहित की दुनिया में आने वाली सभी बातों से परिचित हो इसके लिए जरूरी है कि वह बिल्कुल जिस श्रमसेर का आपने जिक्र किया श्रमसेर बड़े चितरकार थे और पेंटर भी थे उनकी कविताओं में रंगों का जो प्रियोग है उनकी इसी ग्यानात्मक संवेदना के विकास का ही एक रूप है मुक्ति बहुत भी बार बार ग्यानात्मिक संवेदना की बार करते थे लेकिन चुकी हमारे प्रशिक्षनार थी कि दुनिया एक अलग तरह की दुनिया है प्रात्मिक और उच्छ प्रात्मिक स्थरकी इसलिए हम लोग फिर उस तरफ आ जाते हैं इस सिलसिले में एक छोटी से बात कहकर मैं दूसरे कौशल की तरफ जाऊंगा प्रेमचंद के जिस निवन्द के हम लोग चर्चा कर रहे थे असल में वो एक उद्बोधन था प्रेमचंद इतना कहकर रुखने जाते हैं वे कहते हैं कि लेकिन जब हम अपने देश के साहिति को पढ़ते हैं तब हमें तकलीफ होती है कि हमारे यहां साहिति को अन्य विधाओं से या ग्यान के अन्य अनुशासनों से जोड़ने की जो इस्तिती है वह सुखद नहीं है कि आधुनिक ज्ञान विज्ञान की जो दुनिया है उससे साहिते को जोड़ कर रखा जाए प्रेमचंद अपने समय और संदर्व की बात कर रहा है यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि प्रेमचंद प्राचीन साहिते को ध्यान में रखकर यह टिपणी साहिद नहीं कर रहा है प्रेमचंद अपने समय यानि जो अपनिवेशिक काल है भारत का उसको ध्यान में रखते हुए और यह जो जिस समय के आब बात कर रहे हैं च्छतीस की वो आजादी का एक दौर था एक दौर है जिसमें ये किसमा साहट भी है कि हम अपनी चीजों को इस तरह से तरासें तलासें जहां हमारा स्वा दिखाई देता हो बिल्कुल ठीक बात तो वो उमेद करते हैं कि हमारे आसपास जो ग्यान के अन्य अनुशासन उससे साहित का रिस्ता बने दूसरा कोषल है अभी वृत्यात्मक कोषल अभी वृत्यात्मक उद्देश्चियों के बात करें तो भाषा सिक्षण के माध्यन से शिक्षक विद्यार्थियों के मन में रचनात्मक साहिति के प्रति रुची जगाने में एहम भूमिका निभा सकता है। आम तोर पर अधिकांश विद्यार्थि पाठी पुस्तकों में संकलित रचनाओं को पढ़कर ही साहिति जगत में प्रुवेश करते हैं। कक्षा में कहानियों, कविताओं और अन्य साहितिक रचनाओं को सरस तरीके से पढ़ा कर भाशर सिक्षक विद्यार्थियों को सहिर्दय पाठक बना देता है। ऐसे विद्यार्थी पाठिक्रम से इतर रचनात्मक साहिति को पढ़ने के लिए तथा साहितिक गतिविधियों में भागिदारी के लिए भी बेताब रहते हैं अपने मन की बातों अर्थात स्वाधीन चेतना के अविक्ति भी साहिति सिक्षण से अरजित होने वाले कोशलों में शामिल है एक तीसरा कोशल भी है जिसे स्रिजनात्मक कोशल कहते हैं स्रिजनात्मक कोशल भाषा सिक्षण का महत्पूर्ण आयाम है साहितिक अभिरुची वाले विद्यार्थियों के लिए शिक्षक शिक्षका का प्रोटसाहन खाद पानी का काम करता है आप भदोसाहित नहीं करें किसी विद्यार्थी को सिक्षक शिक्षका का प्रोटसाहन किस तरह से काम करता है इसको समझे हम लोग काविशास जाए श्रब्दावली का वेवार करें तो व्यूत्पत्ति और अभ्यास में इस प्रत्साहन की भूमिका होती है तीन बात की गई है कि एक जो काविशाधक है उसमें तीन बाते होनी चाहिए और उसे प्रतिभाव व्यूत्पत्ति और अभ्यास कहते है पूराना कावशास मानता है कि प्रतिभात और जन्मजात है और वियुत्पत्य और अभ्यास की बात की जाती है और कहा जाता है कि वियुत्पत्य और अभ्यास की दुनिया से किसी विद्यार्थी को यदी गुजरने का मौका मिले तो वो एक तरह से जो स्वेम निर्मित साहिते उपरकट कर सकता है तो यह ध्यान रखने की बात है कि व्यूत्वत्ति और अभ्यास के मौके प्रोसाहन के मौके सिख्शक उपलब्ध करा सकते हैं जैसे वो बाल सभा कर सकता है, भित्ती पत्रिकाँ जिसे दिवालों पर पत्रिकाएं निकाली जाती हैं, ऐसा किया जा सकता है, विद्याले पत्रिका में उनकी बात कहने का एक मंच मिल सकता है, साहितिक प्रतियोगिताएं हो सकती है, कावे पाथ प्रतियोगिताएं जो होती है, या और तरही होती थी पहले, जी जी, तो इस तर अपने भीतर का जो स्रिजन का कोशल है उसको विक्सित करने में उसे साहता मिलती है एक और महत्पून कोशल है आलोचनात्मक कोशल आलोचनात्मक कोशल या क्षमता का विकास भी साहिति सिक्षन का एक महत्पून पहलो है जो पठित विशयवस्तु है उसका विवेचन, विसले संड, अनिरचना से तुलना करना, समीक्षा करना इसके विवित आयाम है यह आलोशनात्मक दृष्टे एक पाठक के रूप में उसकी पसंद को निर्धारित करती है मसलन किसी को कविता पढ़ना अच्छा लगता सकता है, तो किसी को कहानी पढ़ना एक और भी बात है, इन कौशलों के अत्रिक्त, जिस पर हम लोगों को बाचित करनी चाहिए वह बात क्या है कि रचना विशेष के कत्थे अथ्वास शेल्प से प्रभावित होकर किसी रचना से प्रभावित जबाप होते हैं, तो उसकी सराहना करना भी एक कौशल है और इस कौशल को साहिति सिक्षण का अंग मानना चाहिए आप समझे इस बात को कि आप किसी रचना को पढ़ते हैं आप किसी रचना से जब गुजरते हैं और आपके मन पर उसका कोई असर ही नहीं हो रहा है क्योंकि वो कौशल आप में नहीं है रचना से गुजर कर उसके सौंदरे को हासिल करने का रचना से गुजर कर उसकी भावनाओं से जुड़ने का कौशल आपके पास है ही नहीं इस कौशल का विकास करना भी, यानि किसी रचना से जुड़ जाने का, कौशल विक्सित करना भी एक साहिती के अध्यापका काम है, और साहिती से अरजित होने वाला यह कौशल है, काविशास्त्री सब्धावली में इसे भावित्री प्रतिभा कही गई है, संस्कृत काविशा इतिहास लिख दे, भावित्री प्रतिभा उसे कहते हैं जो उसकी आलोशना करता है, या जो उसको सुन कर उसमें डूब सकता है, लेकिन इन भावित्री प्रतिभा वालों का कोई प्रतिफाएं हो लेकिं साहिते का जो पूरा ताना बना है वो मुझे लगता है ऐसा कि हमारे समझ में कावित्री के आस्पास ही जो घुनता है। यही बात लागू होती है कि जब आप इस तरह से समझे कि जब आप साहिती की जो उपलब्दियां हैं जैसे आपने बानभट को नहीं समझा, आपने कालिदास को नहीं समझा, आपने प्रेमचंद को नहीं समझा, आपने मुक्तिबोत को नहीं समझा, तो फिर आप कैसे कोई मह रचना कर सकते हैं यानि उस परंपरा को जानना जरूरी है यानि दोनों प्रतिभाओं का मतलब है कारित्री प्रतिभा यानि मौलीक लेखन की प्रतिभा तब ही आ सकती है जब आपके पास भावित्री प्रतिभा हो यानि आप सहदे हो भावक हो उस रचना से जुड़ सकने के आप में सामर्थ हो फिर आप एक नए तरह की उद्भावना करते हैं जिसे भावित्री पृतिभा कही गई है तो इस कोशल का निर्मान करना भी साहितिक कोशलों के निर्मान की दुनिया से जुड़ा हुआ एक महतून पक्ष है भावित्री पृतिभा कोई सहिर्दय भी कहा ग की नजर में सहिर्दय वह है जो किसी रचना की सराहना कर सके किसी रचना से आनंद ले सके किसी रचना की सामर्थ से परिचित होने की उसके पास उसके पास कोशल हो वह सहिर्दय है तो सहिर्दय या भावित्री पृतिभा एक बहुत ज़रूरी तत्व है जिसकी तरफ आम त पर साहिति के जो अध्यापक हैं या अध्यापिका हैं उनका ध्यान नहीं जानता है कि विद्यार्थियों में रचनाओं के प्रती लगाओ का चस्का विक्सित करना उस साहिति के अध्यापक अध्यापिका का काम है कोशल के अंतरगत यह भी शामिल है बिल्कुल सही कहा निरंजन जी आपने कि इस कौशल का विकास वास्तों में हमारी स्कूली शिक्षा का और विशेश करके जो जिने हम प्रारंभिक विद्यालेयों में उपर की कक्षाएं अमध्य विद्याले की जो पुरानी कक्षाएं हैं पहले वाली कक्षा 6, 7 और 8 जहां स हम साहित शिक्षन का एक तरह से विद्यवत आरम करते हैं उसी समय से यह ध्यान में रखना चाहिए हलाकि वह दिन अपने देश में आना बाकी है जब हम पाठकों को भी दरसकों और स्रोताओं को भी सम्मान देने की और सम्मानित करने की प्रथा शुरू करेंगे अभी तो क कोशल भी उतना ही महत्वण है और एक मौलिक लेखन के लिए भी पहले आपको यहां से गुजरना है तो यह शिक्षकों के लिए भी उपयोगी होगा और हमारी सभी शिक्षक जो स्वयम पाठक हैं और ज्यादा तर उसमें भावित्री प्रत्वा के ही धनी है तो इन दोनों प्रतिभाओं का मिलान कर यदि इस कोशल को विक्सित करते हैं तो मुझे लगता है कि वह ज्यादा स्थाई और प्रभावकारी भी होगा और फिर साहित पुढ़ने का जो आनन्द है वो वास्तों में हमारे विद्यार्थियों को मिल सकेगा अब इस कोशल के विक्सित होने स यह लाब होता है कि जो पाठे करम में शामिल किताबें हैं उसके अलावा अन्य रचनाओं की भी और आप आगे बढ़ते हैं वो चसका यदि आपको लग जाता है तो आप उस तरफ आगे बढ़ते हैं तो और नज़रिये से साहित से अरजित होने वाले कोशल पर हम विचार कर सकते हैं वह भारत जैसे बहुभाशिक परिद्रिश्य में अनुवाद की मौजूदगी का इसे और बहतर तरीके से समझने का प्रयास करें प्राय हमारे विद्यालेव में त्रिभाशा सूत्र पर अमल किया जाता है एक हिंदी प्रदेश राजस्थान का उधारन ले अच्छा या बच्ची अपनी मात्रि भाशा में सोचता है या सोचती है वह जरूरत के मताबिक उसे अपनी भाशा में अव्यक्त भी करता है या तद्य हमें अनुवाद के महत्व से रूबरू कराता है विदेशी और भारती भाषाओं की सम्रिद्ध थाती से परिजित होने के लिए अनवाद का सहरा लेना पड़ता है दो अलग-अलग भाषाओं के बीच अनवाद सेतु का काम करता है सांस्कृतिक संबाद और समन्वे के लिए भी अनवाद की बड़ी उपा देता है इस लिहाद से अनवाद के कौशल को अरजित करना भी साहितिसे अरजित होने वाले कौशल के एक महतपून पक्ष के रूप में हम लोग याद कर सकते हैं और उसकी परिदी में उसको सामिल कर सकता है पाठ पुस्तकों के रूप में शामिल साहिति की किताबें विद्यार्थियों की अच्छी मित्र होती हैं, इनके माध्यम से विद्यार्थी भाषा के संसार से परिजित होता है, वह इनके माध्यम से उस कौशल को अरजित करता है, जिसके बल पर वह विभिन विश्यों पर आनकनी की जरूरत है जो बहुत भाषिकता की अवधारना है एक से अधिक भाषा है तुरी भाषा सूत्र की जो अवधारना है उसमें अनवाद के कौशल की और ले जाने का काम भी साहिति से अरजित कौशल का एक उदेश से है बहुत बहुत धन्यवाद निरेंजन जी आपका आज आपने साहिति के माध्यम से विभिन कौशलों के विकास जैसे जटिल विशाय पर इतनी सरस और कंभीर चर्चा की मैं आशा करता हूँ कि हमारे रशिक्षों को शिक्षार्थियों को इससे लाब होगा और हम यह भी इस च चर्चा से जान पाए कि भाशा और साहिति का शिक्षन सिर्फ चार कौशलों को विक्सित करके ही नहीं ठार जाता बलकि उसके आगे भी जब हम साहिति शिक्षन के दुनिया में प्रवेस करते हैं तो अन्य कौशलों का भी विकास आवश्यक होगा जिस पर विस्तार से प्र दर्सकों का अपने DLA के प्रशिक्षों का आभार धन्यवाद और यह आगरह और आशा भी कि आप अपने स्वाध्याय सामगरी से गुजरते हुए इस चर्चा से सीखी गई या समझी गई बातों को आत्मसात करेंगे आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार